Dear students, welcome to AEC Plus digital platform of advanced engineering classes. SSC JE, RRB JE और ऑल ओवर इंडिया हो रहे AE JE exams के लिए हम लाए हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन सीरीज और जिसका नाम है आगाज। और ये आगाज है आपके माइंड से TCS पैटर्न के डर को हटा देने का। हमने quantity surveying costing that is estimation costing subject start किया, जिसके दो लेक्चर्स हो चुके हैं, आज ये थर्ड लेक्चर है। ठीक है, quantity quantity surveying costing या फिर एस्टिमेशन कॉस्टिंग थर्ड सेशन हम शुरू कर रहे हैं। आपको क्या करना है, आपके लिए कॉपी पेन लेकर बैठिए। मैंने बोला था एक कॉपी अलग से बना लीजिएगा जिसमें आप सारी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो मैं देता जाऊं उसको लिख लेना। लास्ट में जब सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि मैं सीक्वेंशियली सारी चीजें लेके चल रहा हूं, जब सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाएगा तो क्या होगा, आपके पास एक जगह सारी चीजें मिल गई। एक जगह सारी चीजें मिल जाने से जब एग्जाम होगा उसके पहले आप रिवाइज करके एग्जाम देने जा सकते हो। क्लियर बात? ओके, चलिए शुरू करते हैं हम अपने सेशन को। थर्ड सेशन है आज। नेक्स्ट आगे हो जा भाई, हैंग हो गया क्या ये? ठीक है, question number 21, identify the work that shall not be measured separately and allowance for the same shall be deemed to have been made in the description of main item। क्या बोल रहा है, इनमें से जो चार ऑप्शन दिए ऐसा वर्क खोज के बताओ जिसको आप सेपरेटली नहीं लिखते हैं। बस ये क्या डीम्ड, डीम्ड मतलब क्या, इसका उचित होगा। क्या उचित होगा कि आप मेन आइटम के साथ ही इसको लिख दो। डीम्ड मतलब क्या, उचित होगा। ठीक है, कि आप मेन आइटम के साथ ही लिख दो, उसको अलग से ना लिखो। क्लियर है? तो ऐसा कौन सा वर्क है, वर्क इन, इन और अंडर वाटर। भाई ये तो बहुत बड़ा वर्क है, इसको अलग से ही इसका मेंशन करना पड़ेगा। क्लियर? स्नो में वर्क कर रहे हो ये भी सही गलत बात है, इसको भी तो आपको अलग से ही मेंशन करना पड़ेगा। Work in unauthorised battering, battering मतलब होता है तोड़फोड़, तोड़फोड़। ठीक है, बैटरिंग के अलग अलग मतलब होते हैं अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में। यहां पर हम बोलेंगे जो अनऑथराइज्ड तो, तोड़फोड़ हो चुकी है उसको अगर आप वो वर्क आपको लिखना है उसको आप क्या मेन आइटम के साथ लिख दोगे, ना कि उसके लिए अलग से कुछ भी आप अलग से उसको एस्टिमेट निकाल के लिखोगे। क्लियर? तो option number C is correct, क्योंकि वर्क अंडर टाइडल कंडीशंस भी मेजर वर्क है, मेन वर्क है, मेन आइटम का वर्क है, तो इसको तो अलग से लिखना पड़ेगा। तो option number C is correct. समझ में आती है बात? आगे बढ़ते हैं। चलिए question number 22, returning, filling and ramming of excavated earth where not described with the item of excavation shall be measured in। वो क्या बोल रहा है, सिंपल सी बात है, खोदना है हमें, क्या कोई भी जैसे रोड बनानी है तो क्या जमीन को पहले खोदोगे ना, अर्थ को निकालोगे। तो वो बोल रहा है उसको पीछे लिया, मतलब जो आप क्या कहते हैं जिससे भी जैसे फॉर एग्जांपल जेसीबीज यूज होती हैं, उसको खोदने के लिए ऐसे पीछे लिया, उसके लिए क्या फिल किया, फिर रैमिंग की उसकी। क्लियर है? तो ये सब जो अर्थ वर्क की चीजें हैं वो किस में मेजर होगी सर? ये अर्थ वर्क हमेशा मीटर क्यूब में, क्यूबिक मीटर में मेजर होता है। क्लियर है? क्यूबिक मीटर में ये सब मेजर होगा। क्लियर? लेकिन अर्थवर्क में कुछ चीजें ऐसी भी हैं जो मीटर स्क्वायर में मेजर होती हैं, कुछ पाँच चीजें ऐसी हैं जो मैं आपको यहाँ नोट करा दे रहा हूँ, नोट कर लो। देखो लास्ट क्लास में भी मैंने आपको इसके बारे में डिस्कशन किया था, तो सरफेस ड्रेसिंग का सवाल आया था, उसमें इसके क्राइटेरिया पूछा था। ये सब क्राइटेरियाज आपको पढ़ने हैं। Surface excavation, surface dressing, excavation in trenches for foundation and और पाइप्स केबल्स, अगर आपको डालना है पाइप्स और केबल्स तो क्या क्राइटेरिया है, कब आप इसको मीटर स्क्वायर में मेजर करोगे, अदरवाइज सारा चीजें क्यूबिक मीटर में जाएँगी, ये आपको पढ़ना है, एक जगह याद रख लेना। सरफेस ड्रेसिंग का आपको मैंने आपको बताया था, क्लियर। देखो डेप्थ पंद्रह से एक्सीडिंग, मतलब जो डेप्थ है वो पंद्रह सेंटीमीटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, डेप्थ क्लियर है। उसके बाद कहाँ गया उसका दस मीटर, ये सरफेस ड्रेसिंग का नहीं सरफेस एक्सकेवेशन का था, एक मिनट, ये तो देखो ये ये लिखा हुआ है, जो प्लान एरिया दस मीटर स्क्वायर से क्या नहीं होना चाहिए सर, दस मीटर स्क्वायर से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद सॉरी ज्यादा नहीं होना चाहिए, डेढ़ मीटर से ज्यादा क्या विड्थ नहीं होनी चाहिए, तीस सेंटीमीटर that is तीन सौ एम एम, यही सवाल आया था कि तीन सौ एम एम से ज्यादा अगर डेप्थ है तो उसको मीटर क्यूब में हम मेजर करेंगे, अदरवाइज मीटर स्क्वायर में। क्लियर। सिमिलरली दो कंडीशन ये भी है, आपको पढ़नी है, एक जगह अपनी कॉपी में लिख लेना। क्लियर। इसके अलावा कुछ भी अर्थवर्क होगा आपको क्या करना है, मीटर क्यूब में मेजर। ओके, क्वेश्चन नंबर 23 न्यूमेरिकल क्या बोल रहा है, property fetches a net income of 900 rupees. तो नेट इनकम क्या दी हुई है आपके पास, नेट इनकम दी हुई है, नेट इनकम दी हुई है आपके पास 900 रुपीज। क्लियर है। ओके, नाउ क्या बोल रहा है, deducting all outgoings. All outgoings अगर इंक्लूड होती तो उसको क्या बोलते, ग्रॉस इनकम, उसको डिडक्ट कर दिया तो बोल दिया नेट इनकम। ठीक है, आउटगोइंग्स मतलब क्या होता है सर, आउटगोइंग मतलब खर्च, जैसे कि जैसे कि आपको मेंटेनेंस का खर्च लग रहा है, आपने वॉचमैन बिठा के रखा है, कोई भी कंटिजेंसीज आ गई, उसमें जो खर्च लग रहा है उसको बोलेंगे क्या, कंटिजेंसीज मतलब आपदाएँ आ गई, उसमें जो पैसा लगेगा उसको बोलते हैं हम आउटगोइंग्स। क्लियर है। ठीक है, work out the capitalised value, आपसे पूछ रहा है कैपिटलाइज्ड वैल्यू बताइए, कैपिटलाइज्ड कैपिट एक मिनट एक मिनट को क्या पूछ रहा है, work out the capitalised value of the property if the rate of interest, rate of interest और लिख लो क्या दिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको दे रखा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको दे रखा है 600 पर एनम। अगर आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है तो आप कैपिटलाइज्ड वैल्यू निकाल के बताओ, क्या कैपिटलाइज्ड वैल्यू निकाल के बताओ, ये पूछ रहा है। तो सिंपल सी बात है, फॉर्मूला याद होगा तो बन जाएगा, अदरवाइज का कॉन्सेप्ट पता, कॉन्सेप्ट क्या इसकी थ्योरी, कैपिटलाइज्ड वैल्यू क्या होता है सर, कैपिटलाइज्ड वैल्यू समझो क्या होता है।
एक अमाउंट था, एक ऐसा अमाउंट जो हमने बैंक में जमा किया, बैंक में हमने जमा कर दिया, बैंक में जमा करने के बाद उस पर हाईएस्ट प्रिवेलिंग इंटरेस्ट जो बैंक लगा सकता था, उस इंटरेस्ट को एनुअली कैलकुलेट किया कि एक साल में कितना ब्याज हमें मिलेगा जब highest prevailing rate of interest लग रहा हो, हाईएस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग कितना ब्याज एक साल में हमें मिल पाएगा। फॉर एग्जांपल एक्स रुपीज हमें मिला, वो एक्स रुपीज हमें वो ब्याज का पैसा मिल पाया एक साल में उस अमाउंट का। जब ये ब्याज का पैसा अगर अगर उस बिल्डिंग को उस बिल्डिंग को आप रेंट पे लगा देते फॉर एग्जांपल, तो उससे जो किराया आता, नेट नेट इनकम होती, क्या किराया बिजली बिल वगैरह सब देने के बाद जो नेट इनकम आपके पास बचती, वो इनकम अगर इस वैल्यू के बराबर है, ये वैल्यू अगर उस इनकम के बराबर है, तो ये जो वैल्यू है जो एक साल के ब्याज से हमें मिली, रेट ऑफ इंटरेस्ट का प्रिवेलिंग मतलब मैक्सिमम था, तब तो इस वैल्यू को बोलोगे कैपिटलाइज वैल्यू, क्योंकि ये नेट इनकम के बराबर हो गई। क्लियर बात समझ में आई? फिर से सुनना है क्या? फिर से जानो, एक बिल्डिंग उसको रेंट दिया, उससे नेट इनकम हुई, वो माना नेट इनकम। क्लियर? एक ऐसा अमाउंट जो हमने बैंक में हाईएस्ट प्रिवेलिंग इंटरेस्ट पर रखा, उससे जो हमें एक साल में ब्याज मिला, वो वैल्यू अगर नेट इनकम के बराबर है तो इस वैल्यू को क्या बोलोगे? कैपिटलाइज वैल्यू बोलोगे। और इसको कैसे निकालते हैं? इसको निकालते हैं net income, net income into years purchase, into year purchase. Clear है? ईयर परचेज, क्लियर, ओके, ठीक है। ये एक्स को हम एक्स कर देते हैं, ठीक है। अब देखो नेट इनकम क्या है आपके पास 900। ईयर परचेज क्या होता है ये भी जानो। ईयर परचेज होता है 100 upon highest prevailing rate of interest I, 100 upon I क्या होता है ईयर परचेज। क्लियर? तो 900 into hundred, hundred divided by I, I कितना है आपके पास 6%, तो 6 परसेंटेज में ही लिखना है इधर, क्योंकि ऊपर 100 लिख लिया तो ये क्या हो जाएगा, इसको कैंसिल आउट किया, पहले इसको कैंसिल किया तो यह है 16.67, ठीक है। इसको इंटू की करोगे तो क्या आएगा fifteen thousand, fifteen thousand three rupees, fifteen thousand three rupees आएगा। क्लियर है? ओके, तो आपको ऑप्शन नंबर ए में मिल गया। क्लियर, समझ में आती है बात? तो कैपिटलाइज वैल्यू का क्या होता है? कैपिटलाइज्ड वैल्यू होती है क्या? Net income into net income into years purchase, net income into years purchase होता है कैपिटलाइज वैल्यू, ये आपको याद रखना। और ईयर परचेज का फॉर्मूला भी आपको याद रखना, क्या कभी कभी सिर्फ और सिर्फ यही पूछ देता है, हंड्रेड अपॉन आई लगा के आप ईयर परचेज निकाल सकते हो। चलो आ गया भाई, सो मत यार, वो सोता रहता है, उठ जाओ उठ जाओ। चलो क्वेश्चन नंबर 24 क्या बोल रहा है कि identify the work that shall not be measured separately and allowance for the same shall be deemed to have been made in the description of main main item. ये सेम क्वेश्चन हो गया क्या, पहला किया था, लेकिन क्या ऐसे दो क्वेश्चन आपके पास आए हुए हैं, टीसीएस ने अलग अलग पूछा गया। क्या वर्क इन स्नो, नहीं ये तो मेन काम था, अभी बताया था। वर्क इन अंडर वाटर, नहीं ये भी मेन काम है। वर्क अंडर टाइडल कंडीशंस, नहीं ये भी मेन काम है। टाइडल कंडीशन में अगर कोई काम कर रहा हो तो वो भी मेन काम है, लेकिन उसको आप ऐसा नहीं कह सकते कि मेन कोई किसी मेन काम के साथ चिपका के लिख दो उसको, नहीं, इसके लिए इन सब के लिए अलग एस्टिमेट बनाना पड़ेगा। वर्क इन बेंचिंग और एक्सकेवेशन, बेंचिंग और एक्सकेवेशन का अगर काम कर रहे हो तो आपको क्या करना है, बेंचिंग का अगर काम कर रहे हो तो ये क्या है, आप इसको किसी भी एक अर्थ वर्क के साथ लिख दो तो ठीक है। अब बेंचिंग ये क्या बला आ गई सर, बेंचिंग क्या है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल पढ़ो, मैं आपको लेके भी आ गया क्या, benching is a method of protecting employees from cave by excavating the sides of an excavation to form one or a series of horizontal levels or steps, usually with vertical or near vertical surfaces between levels. There are two, two basic types of benching, simple and multiple. क्या है, क्या है, अंग्रेजी नहीं समझ में आ रही, देख लो, देख के तो समझ में आएगा। ऐसे अगर गड्ढे हैं उसको लेवल सरफेस क्या हॉरिजॉन्टल स्टेयर्स टाइप बना दी गई, देखो इसको ऐसे भी समझ सकते हो ताकि ताकि एम्प्लॉइज जो है वो ऊपर आ सकें। क्लियर है? ऐसे सरफेसेस को क्या बोलते हैं, बेंचिंग। अब इसको ये जो अलग अलग लेवल्स आप बना रहे हो इसको अलग से लिखने की जरूरत नहीं है, कहीं भी एक मेन लिस्ट में आप इसके लिए लाके रख दो। क्लियर है बात? ठीक है, चलो आगे बात समझ में आती है। ऑप्शन नंबर डी उसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number 25, the haul time of a haul continuous system is solid waste collection is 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 calculated by. Haul time क्या होता है, हॉलिंग एक डिस्टेंस भी होता है। हॉल टाइम क्या, आपने किसी चीज को यहां से उठाया, ठीक है, ये क्या कहलाई, आपने उसकी हॉलिंग की, उसको ले जा लेके गए लेके गए आप, जितना टाइम लगा उसको बोला हॉल टाइम। कहीं और फेंकने गए उसको, चीज को उठा के, यहाँ पर हमारे पास चीज वो क्या है, अर्थवर्क, उसको उठाया किसी जगह पर फेंकने गए, उस ड्यूरेशन को क्या बोलेंगे, हॉल टाइम। जितना डिस्टेंस कवर किया उसको बोलेंगे हॉल डिस्टेंस। क्लियर ये बात? ओके। वो बोल रहा है कि हॉल टाइम का बताओ किसके बराबर होगा, तो देखो ये ऑप्शन दिए हैं। अब देखो T H C S, H C S क्या है, एच सी एस क्या है, एच सी एस है आपके पास, एक मिनट, एच सी एस है क्या, हॉल कंटेनर सिस्टम, क्या hauled container system H C S. Time per trip for hauled container system T H C S है, आवर पर ट्रिप में दिया हुआ है। P H C S, P H C S ये अलग एक चीज दी हुई है, एक मिनट एक मिनट क्या दिया है देखो, ये है अलग, क्या ये है pickup time per trip for hauled container system, pickup time है वो, ओके। फिर उसके बाद दिया है एस बराबर क्या, at site time, at site पर जो टाइम लग रहा वो है, ओके। फिर दिया है क्या सर, फिर दिया है एच बराबर haul time per trip, haul time per trip. तो ये पूछ रहा है टी इसके इसकी रिलेशन क्या होगा, तो देखो सर टी क्या है, टाइम पर ट्रिप है, टोटल टाइम है, तो T H S S T H C S बराबर क्या हो सकता है सर, जो साइट पे जो सब टाइम लग रहा है, क्लियर, साइट पे टाइम लगा उसको उठाने ले उठाने में, क्लियर। उसके बाद क्या, पिकअप टाइम, मतलब उसको पिक करने में जो टाइम लगा वो हो गया आपका पिकअप पिकअप टाइम, ठीक है, टी एच सी एस है ये, एच सी एस, ठीक है। उसके बाद क्या, हॉल टाइम, जो हॉल जो फेंकने में जितना टाइम लगा वो, तो यही तो टोटल टाइम हो जाएगा। हाँ सर यही तो टोटल टाइम, तो देखो कहाँ लिखा है, option number D is correct. Clear बात, ये तीनों का समीशन टी एच सी एस बना देगा। ओके चलिए, बस कुछ नहीं समझ में आना चाहिए कि लिखा क्या है। बाकी QSC एस्टिमेशन कॉस्टिंग क्या है, बहुत ही प्रैक्टिकल चीजें हैं, आपने देखी हुई होती हैं, बस इंग्लिश में चीजें लिखी हैं, दो चार बार पढ़ोगे आपको सब फील होने लगेगा ये सब चीजें। क्लियर, ओके। क्वेश्चन नंबर 26 क्या बोल रहा है, 26 बोल रहा है कि कि the which of the following is not an approximate method of estimate. Approximate method कौन सी नहीं है, सबसे पहले ये जान लो सर अप्रोक्सीमेट मेथड होता क्या है ये। सर अप्रोक्सीमेट अप्रोक्सीमेट एक एस्टिमेट होता है, क्लियर। अप्रोक्सीमेट किस एस्टिमेट किस लिए यूज होता है सर, ये सवाल पूछा जाता है बार बार। एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव सैंक्शन अगर आपको कराना है, कौन सा सैंक्शन कराना है आपको, एडमिनिस्ट्रेटिव सैंक्शन कराना है तो आपको अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट बनाना पड़ेगा। अब इसमें कौन कौन सी चीजें फॉलो करेंगी, देखो अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट में देखो देखो अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट में आएगा आपका, इसको पहले तो इसको जान लो, और क्या बोल सकता था, और क्या बोल सकता था, और नाम लिख लो इधर, और नाम लिख लो, इसको रफ एस्टिमेट बोल सकते हैं, इसको रफ एस्टिमेट बोल सकते हैं, और और क्या बोल सकते हैं, इसको प्रिलिमिनरी एस्टिमेट बोल सकते हैं, प्रिलिमिनरी एस्टिमेट बोल सकते हैं, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं सर, इसको एब्स्ट्रैक्ट एस्टिमेट। ये पूछा गया है भाई, मैं इधर इसको सिनोनिम एंटोनिम खेलने नहीं आया हूं, ये पूछा गया है कि इसको और क्या बोल सकते हैं, तो कोई एक ऑप्शन में दे देगा, पेपर सिंपल हो जाएगा, नहीं पढ़ोगे तो। देखो मेथड्स कौन कौन सी यूज होती हैं, मेथड्स प्लिंथ एरिया मेथड कौन कौन सी यूज होती हैं, प्लिंथ एरिया। अब मेथड आप लिखते जाना इधर, एमटीडी मेथड हो गया, क्लियर। दूसरा दूसरा होता है unit rate method, unit rate unit rate method, इसको और क्या बोलते हैं ये भी पूछा गया है, इसको बोलते हैं सर्विस सर्विस यूनिट मेथड बोलते हैं। ये एसएससी ने पूछ लिया था 2022 में, क्लियर, ओके। तीसरा देखो 2022 या 21 करेक्ट याद नहीं, लेकिन एसएससी ने इसको पूछ लिया। उसके बाद क्या होता है sir, cubic rate, cubic cubic content या rate method, cubic rate method, cubic rate method एक होती है, क्लियर, ठीक है सर। चौथी क्या होती है, टिपिकल बे मेथड। बे यानी क्या, जो स्पान्स होते हैं ना, ब्रिज, ब्रिज को डिजाइन करने के लिए ये मेथड यूज होती है एस्टिमेट निकालने के लिए। पांचवा क्या होता है, कॉस्ट कंपैरिजन मेथड। जैसे बगल वाले की क्या, बगल वाले की क्या जब, कंस्ट्रक्शन हुआ बगल वाले के घर का, तो उससे हमने पूछा कि भाई कितना कितना खर्च आया है, उस हिसाब से क्या आपने बना लिया अपना घर, तो ये हुआ कॉस्ट कंपैरिजन। तो एक खर्च जो आपने पूछा एक रफ टाइप का एस्टिमेट लिया ना, तो वही हो गया कि clear. Cost of labour and cost of labour, labour and material, cost of labour and material method. इससे क्या किया आपने पूछा कि कॉस्ट कितनी लगी या मटेरियल कितना है, इसमें लेबर क्या है, ये भी आपको एसएससी में दोनों चीजें डाल के पूछी गई। तो ये किसमें आती है, अप्रोक्सीमेट मेथड में। तो इसमें प्लिंथ एरिया आया, यस, यूनिट रेट आया, क्यूबिक रेट आया, Quantity सर्वे मेथड नहीं आता है, इसलिए ऑप्शन हमारा सही। किसमें आता है वो, वो भी जान लो सर। Quantity सर्वे मेथड आता है डिटेल एस्टिमेट में। अब ये क्या है sir, detail estimate. Detail estimate क्या होता है? डिटेल एस्टिमेट जो होता है वो किसके लिए यूज होता है? डिटेल एस्टिमेट ये होता है, इसको और क्या बोलते हैं ये जान लो, इसको और बोलते हैं आइटम रेट एस्टिमेट। क्या? Item rate, item rate estimate भी बोलते हैं इसको। क्लियर है, ओके। और क्या बोलते हैं सर, इसको बोलते हैं हम क्या, कंप्लीट एस्टिमेट भी बोला जाता है। कंप्लीट वर्ड में ही लिखा है डिटेल, तो कंप्लीट एस्टिमेट भी बोला जाता है। कहाँ यूज होता है ये, कहाँ यूज होता है सर? ये टेक्निकल सैंक्शन अगर आपको करना है किसी भी प्रोजेक्ट का, टेक्निकल टेक्निकल सैंक्शन अगर करना है तो वहां पर यूज होगा। क्लियर समझ में आ रहा है ना? उठ के बैठो, मैं अगर मेहनत कर रहा हूं आप दबे दबे रजाई मत बैठो, ये सब लिखते जाओ एक जगह, ठीक है। कौन कौन सी मेथड्स यूज होती हैं इसमें देखो, कौन कौन सी मेथड यूज होती है देखो देखो देखो। पहला, पहली मेथड कौन सी सर इसमें यूज होती है? रिवाइज एस्टिमेट। ये एक कितने टाइप का होता है? ये होता है रिवाइज एस्टिमेट। क्लियर है, ओके। फिर क्या, सप्लीमेंट्री एस्टिमेट, सप्लीमेंट्री एस्टिमेट होता है एक, ठीक है सर, ये हो गया। एक होता है revised and supplementary estimate, clear, ये भी हो गया। ये दूसरा, ये तीसरा और चौथा क्या sir, annual repair, annual repair estimate, annual repair estimate होता है। क्लियर। कौन सी मेथड्स और यूज हो सकती हैं इसमें सर? Quantity सर्वे मेथड। कौन सी? Quantity सर्वे मेथड। क्लियर है, Quantity सर्वे मेथड। अब ये एस्टिमेट निकलेगा कैसे? और Quantity सर्वे मेथड के अलावा long wall short wall method भी यूज कर लो, सेंटर लाइन मेथड लगा लो या फिर क्रॉसिंग मेथड लगा लो, सबसे ही तो Quantity निकाल रहे हो, तो ये मेथड यूज होंगी आपको डिटेल एस्टिमेट निकालने के लिए, क्योंकि टेक्निकल सेंक्शन आपको कराना है। क्लियर, ओके। नेक्स्ट आगे बढ़ो, क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर 27, for 12 mm thick cement plastering one is to six का है on 100 metre square new brick work the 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 quantity of cement required is. तो ब्रिक वर्क करना है इतना, तो उसमें कितनी सीमेंट लगी? क्यों मोटार यूज करते हैं ना उसका जोड़ लगाने में ब्रिक्स का, तो उसके लिए पूछ रहा है क्या कितनी सीमेंट लगेगी। तो देखो सबसे पहले मैं तीन चीजें आपको बताता हूं, फिर आप क्वेश्चन करिएगा।
आगे बताता हूं क्या। देखो जब भी मोटार की बात आए, जब भी मोटार की बात आए आपके पास, तो आपको तीन चीजें याद रखनी है। पहला क्या सर, एक सिंपल जब मोटार की बात करें तो एक मीटर क्यूब ड्राई मोटार, एक metre cube dry mortar is equals to होता है 1.25 मीटर क्यूब वेट मोटार के। क्लियर है? ये जनरल चीज है, अगर मोटार बस लिखा हो तो आपको ये टिक लगाना है। क्लियर? ओके। दूसरा, या फिर ये यूज करना है। क्लियर? उसके बाद सिर्फ अगर बात आती है ब्रिक वर्क की, किसकी बात आती है? ब्रिक की। एक मिनट दूसरा कलर ले रहा हूं। किसकी बात आती है? ब्रिक वर्क की। ये आई ब्रिक वर्क की बात, ठीक है। ब्रिक वर्क में, ब्रिक वर्क में क्या, एक मीटर क्यूब, एक metre cube dry mortar, dry mortar बराबर होगा किसके बराबर होगा sir? One point one point three metre cube wet mortar के। पांच परसेंट इधर क्यों इंक्रीज हो गया सर? क्योंकि यहाँ पर फ्रॉग रहता है, ब्रिक के ऊपर फ्रॉग रहता है और अंडुलेशन भी रहते हैं, इनंडेशन भी होते हैं ब्रिक्स में, उसको फिल करने में ज्यादा मोटर लगेगा। फिर दूसरी बात हो गई, ये तो दूसरा हो गया, क्लियर? ओके। अभी क्या, अभी क्या एक चीज और जान लो, तीसरा, अगर आपको प्लास्टरिंग वर्क का बोले, किसका बोले? प्लास्टरिंग वर्क का अगर वो आपसे बोले तो क्या करोगे आप? प्लास्टरिंग वर्क में एक मीटर क्यूब, एक metre cube dry mortar, dry mortar बराबर होगा, बराबर होगा 1.6 मीटर क्यूब वेट मोटार के। एक जगह सब कुछ लिख लेना भाई, कंटेंट मिल रहा है क्योंकि बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो एक मीटर क्यूब ड्राई मोटार बराबर 1.6 मीटर क्यूब वेट मोटार के होगा। कोई भी अब जनरल जो भी पूछे उस हिसाब से यूज कर लेना है। क्लियर? अपने पास क्या ब्रिक मोट, ब्रिक के वर्क का बात हुई, ब्रिक वर्क की बात हुई तो देखो थिकनेस कितनी है आपके पास, थिकनेस है आपके पास ट्वेल्व एम एम, ठीक है। इसको सॉरी ब्रिक वर्क करना है, cement plastering one is to six on सौ metre square brick, new brick work, हाँ ठीक है। और आपके पास एरिया कितना है, एरिया कितना है सौ मीटर स्क्वायर। इसको क्या लिख सकता हूं मैं, zero point zero one two लिख सकता हूं क्या? हाँ सर। तो volume of, volume of wet mortar कितना यूज हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ वेट मोटार कितना यूज हो जाएगा सर, ये होगा आपके पास zero point zero one two into hundred, zero point zero one two into hundred which is equals to कितना हो गया 1.2 मीटर क्यूब। क्लियर है? कितना हो गया 1.2 मीटर क्यूब हो गया। अब देखो, अब आपको क्या करना है, अभी आपको क्या पूछा कि फॉर ट्वेल्व एम एम thick mortar के लिए आपने वॉल्यूम निकाल लिया, न्यू ब्रिक वर्क है, the quantity of cement required, तो quantity, quantity ऑफ सीमेंट पूछ रहा है, ये कैसा Quantity ऑफ है, Quantity ऑफ सीमेंट पूछ रहा है। अभी मैंने बोला आपको वेट मोटार पता है तो ड्राई मोटार निकाल सकते हो क्या सर? हम ड्राई मोटार निकाल सकते हैं। तो हमें क्या चाहिए, for 12 M M thick cement plastering one is to six cement sand use hundred metre square new brick work. तो प्लास्टरिंग कर रहे हो, क्या कर रहे हो यहाँ पर आप अभी, यहाँ पर आप प्लास्टरिंग कर रहे हो, क्या है कीवर्ड यहाँ पर आपका, प्लास्टरिंग। तो देखो तो ड्राई मोटार क्या हो जाएगा प्लास्टरिंग में, तो यहाँ से हम लिख, लिखते हैं क्या, तो ड्राई मोटार क्या हो जाएगा, हम जानते हैं एक मीटर क्यूब, एक मीटर क्यूब ड्राई मोटार बराबर होता है 1.6 metre cube of wet mortar. यही तो पढ़ा अभी हमने प्लास्टरिंग के वर्क में 1.6। ये ब्रिक वर्क नहीं है, ब्रिक वर्क के ऊपर प्लास्टरिंग कर रहे हो वो पूछ रहा है 1.6 मीटर क्यूब। तो ड्राई मोटार क्या हो जाएगा सर, 1.6 इंटू अपने पास वॉल्यूम कितना है 1.2 मीटर क्यूब। क्लियर है, 1.2 मीटर क्यूब, क्लियर बात समझ में आई, ठीक है। तो हम जानते हैं क्या 1.6 इंटू 1.2 कर लो, कितना आएगा, ये आएगा 1.92 मीटर क्यूब आपके पास ड्राई वॉल्यूम ऑफ मोटार है। अब देखो Quantity ऑफ सीमेंट पूछ रहा है, तो आप बताओ सीमेंट का पोर्शन कितना है 1, ऐसा कैसा हो गया है, Quantity ऑफ सीमेंट, सीमेंट का पोर्शन कितना है 1 और सैंड का सीमेंट कितना है 6, तो आप बताओ टोटल कितना हो गया 7। तो 1.92 डिवाइडेड बाय 1 प्लस 6 इंटू 1, ऐसे सीमेंट निकल जाएगा क्या? हाँ निकल जाएगा। ओके तो डिवाइड कर दो, कैसे निकलेगा, डिवाइडेड बाय 7 कितना आ गया 0.0.274 मीटर क्यूब। अगर आपसे सैंड पूछ लेता, सैंड पूछ लेता तो क्या करते आप, सैंड पूछ लेता तो 1.92 अपॉन 1 प्लस 6 इंटू 6 कर देता मैं, तो कितना आ जाता सर, ये कितना आ जाता, इंटू सिक्स कर देता तो आ जाता 1.6457 किसका, मीटर क्यूब सैंड का। आपको पूछा था सीमेंट का, तो 2.74 कहाँ है ऑप्शन में, option number B is correct. तो ये रिलेशन अगर याद होगा तभी आपसे सवाल बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। तो ये रिलेशन एक जगह लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। आगे बढ़ूं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, question number 28, the span of the reinforced cement concrete beam is 10 metre with effective depth is 200 mm. If reinforced bars 10 mm diameter, effective depth क्या दिया है, स्पान क्या दिया है सर, एल स्पान दिया है 10 metre, effective depth small D दिया है 200 mm, 200 mm और बाया डाया ऑफ बार कितना दिया है 10 mm। क्लियर है, क्लियर है। Is used and crank at angle, तो क्रैंक एंगल थीटा कितना दिया है आपके पास 45 degree. In both ends of the beam the length, total length या फिर क्रैंक लेंथ आपसे निकाल के पूछ रहा है। ये क्या है, बार बेंडिंग, बार बेंडिंग शेड्यूल का एक सवाल है, बेंट अप बार वाला। तो देखो कैसे करना है, ये लिया मैंने दूसरा कलर, यहाँ पे लाइन खींच लूं क्या, ठीक है लाइन भी खींच लेता हूँ। ये देखो ये हुआ लाइन एक। अब इसको क्या किया, बार को बेंड किया। कैसे बेंड किया, ये इसने 45 डिग्री पर बेंड किया, यहाँ पर ये इसने 45 डिग्री पर बेंड किया। क्लियर, ओके, ठीक है। अब आगे पीछे हो रहा हो तो देख लेना आप, 45 डिग्री पर बेंड करके ये टोटल यहाँ पर तक ले गया। क्लियर, ठीक है। अभी आपसे पूछ रहा है आप टोटल लेंथ बताओ, क्या ये जो टोटल लेंथ है ये क्रैंक या फिर बेंड करने के बाद टोटल लेंथ आपको बताना है कैपिटल एल। क्लियर, ठीक है। अभी आपके पास कितना टोटल लेंथ आपको कैपिटल एल बताना है। ये एंगल क्या बोल रहा है सर, ये एंगल बोल रहा है कि थीटा है कितना 45 डिग्री पर आपने बेंट किया है, तो ये हो गया 45 डिग्री बेंट, 45 डिग्री बेंट हो गया। क्लियर है, ठीक है। तो वो बोलता है कि अगर जब 45 डिग्री बेंड कर रहे हैं आप, तो आप दोनों तरफ से कर रहे हो क्या? हाँ सर। तो इंक्रीज इन लेंथ कितना होगा, जो इंक्रीज इन लेंथ कर दिया ना आपने, ये देखो इंक्रीज इन लेंथ, अभी तक आपके पास 10 मीटर ये था, ये तो आपके पास टोटल था कितना, सीधा सीधा अगर नापते आप, ये जो है ना सीधी सीधी अगर डिस्टेंस होती, ये बेंट ना होती, तो ये तो आपके पास 10 मीटर है, ये तो 10 मीटर है, लेकिन ये बेंट करने के बाद टोटल लंबाई ये ऐसी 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 पूरी जो लंबाई नाप रहा है वो पूछ रहा है, तो कितनी होगी, तो ये हो जाएगी एल न्यू, एल न्यू, या फिर इसको ऐसे बोल दो crank length, crank length is equals to initial क्या थी, L plus L plus two times of कितने, दो जगह बेंट किया क्या, हाँ sir, two times of increase in length due to increase increase in length due to bent up. Clear है, क्लियर है बात, हाँ सर। तो इंक्रीज इन लेंथ क्या होती है इसके बारे में जानो। क्या सर, अगर वो बोलता कि थीटा 30 डिग्री, ये मैं लिख रहा हूं वैल्यू थीटा की, और ये बोल रहा हूं क्या मैं increase in length, in length, clear है, ठीक है। तो थीटा अगर 30 डिग्री होता तो इंक्रीज इन लेंथ होता 0.27 टाइम्स ऑफ स्मॉल डी, डी क्या है, इफेक्टिव डेप्थ। अगर थीटा 45 डिग्री अभी जो बोला है तो ये होगा 0.42 टाइम्स ऑफ स्मॉल डी, लिख लो एक जगह। अगर थीटा 60 डिग्री होता तो ये होता 0.57 टाइम्स ऑफ स्मॉल डी, और अगर थीटा अगर थीटा 90 डिग्री होता तो ये होता 0.89 टाइम्स ऑफ स्मॉल डी। ये आपको एक जगह एक जगह अपने पास लिख लेना है। क्लियर बात, ये टेबल आपको लिख लेना है क्योंकि ये वाले सवाल इसी टेबल से होंगे। क्लियर, ठीक है, ये बात भी हमें समझ में आती है, ठीक है।
चलो आ जाओ, क्वेश्चन में क्या इंक्रीज इन लेंथ लिखना है, लो हो गया अब तो सवाल। देखो क्या एल, एल कितना है ten plus two into zero point zero point four two into D कितना है दो सौ एम एम, दो सौ एम एम को पॉइंट टू मीटर लिख सकता हूं क्या, इसको पॉइंट टू मीटर लिख सकता हूं, हाँ सर लिख सकते हो। इसको सॉल्व करो, क्या आया, कितना आएगा ये, ये आ जाएगा आपका कैल्सी क्या है point two into point four two into two which is is equal to इतना प्लस टेन, तो ten point one six eight metre, ten point one six eight metre. समझ में आती है बात? तो option number D is correct. ठीक है, समझ में आ रही है बात? तो क्या इंपॉर्टेंट है, ये टेबल इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ो, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 क्या, hall of dimension 3.5 metre length and 2.5 meter width is finished by, by using 2.5 centimeter thick grey artificial stone floor, then the total quantity of stone floor used। तो टोटल Quantity पूछ रहा है, Quantity मतलब क्या सर, वॉल्यूम पूछ रहा है क्या? ये तो बच्चों वाला सवाल हो गया। क्या एल बी एच लगा दो, तो लेंथ कितनी है आपके पास 3.5 मीटर, क्लियर। विड्थ कितनी है 2.5 मीटर, ओके, और डेप्थ कितनी है 2.5 सेंटीमीटर, तो 2.5 डिवाइडेड बाय 100 कर दूं मैं सेंटीमीटर में, ये मीटर में आ जाएगा, ये मीटर में आ गया, क्लियर। ठीक है, चलो कैलसी उठाओ, सॉल्व कर दो इसको, 3.5 point five into two point five into two point five by hundred, एक मिनट, तो ये कितना आया zero point zero point two one eight metre cube, that is कितना point two two metre cube. Clear है, Quantity आ गई आपके पास बी। ठीक है, option number B is correct. ये ऑप्शन गलत दिया है, इधर ये आंसर गलत दिया है, B will be correct answer. ठीक है, next question, question number thirty क्या बोल रहा है, if the water cement ratio for a concrete mix is 0.45, तो वाटर सीमेंट रेशियो क्या होता है, weight of water upon weight of cement, कितना दे दिया आपको 0.45 दे दिया, ओके ठीक है। Then the quantity of water required for three bags of cement, तीन बैग्स ऑफ सीमेंट के लिए Quantity पूछ रहा है, तो वेट ऑफ वाटर, वाटर कितना हो जाएगा 0.45 which is equal to कितना, विच इज इक्वल टू हो जाएगा सी से इंटू कर दो, क्लियर, सी से इंटू कर दिया, क्लियर। सीमेंट बैग कितने हैं आपके पास, तीन बैग हैं, इंटू कितना 50 केजी कर दूं क्या, एक बैग का वेट होता है सर कितना 50 केजी, तो तीन का हो गया इतना, तो ये कितना आ गया आपके पास 67.5 केजी वेट ऑफ वाटर। तो वेट ऑफ वाटर 67.5 केजी बोल लो और इसको हम 67.5 लीटर बोल लें, दोनों एक ही बात होती है पानी के केस में। क्लियर बात, ओके, तो 67.5 will be answer. Clear, समझ में आती है इतनी बात, ठीक है। चलो ये तो हुआ हमारा सेशन एंड। यहाँ पर हमने एस्टिमेशन क्वेश्चन के कॉस्टिंग के करीब 30 क्वेश्चंस अभी तक हमने कर लिए हैं, ठीक है। और मैं आगे एस्टिमेशन लेके आऊंगा, आपको रिवाइज करते रहना है, क्लियर। नेक्स्ट सेशन में अब हम मिलेंगे, ओके।
अभी देखो ऐसे स्टूडेंट जो कहते हैं कि सर हमें पहली बार तैयारी करनी है, हमें प्रिपरेशन अभी स्टार्ट करनी है, तो उनसे मैं बोलूंगा कि सर आप ऐसे डाउट्स अगर आपके हैं तो आप सबसे पहले अभी Civil Engineering पर फोकस करो, Civil Engineering सीखो। उनके लिए हमने क्या किया, उनके लिए हमने प्रहार सॉरी विजय बैच लॉन्च किया, जिसमें पूरी Civil Engineering आपको एक जगह मिल जाएगी, सारा सब्जेक्ट। अभी कंटेंट को जीवित करो। फिर SSC JE के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं 2024 के लिए तो बैच वन हमने लॉन्च किया, बैच वन में आप जाइए। फिर आपके पास प्रहार बैच है एमपीपीएससी एई के लिए, एमपीजीके मिल गया, एमपीजीके और साथ में Civil Engineering मिल गई। Rrb je अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो अभी से करो, notification का वेट मत करो, उसके लिए तेजस बैच हमने लॉन्च किया। और नॉन टेक महापैक, अगर आप इंजीनियर हैं तो जीके जीएस में दिक्कत आती है, मैं समझ सकता हूं, आपको जीके जीएस रीजनिंग में सब कुछ इसमें मिल जाएगा नॉन टेक महापैक में, तो आप इसमें जाइए, सब्सक्राइब करिए। और चलो आगे आगे। अब ऐसे स्टूडेंट जो कहते हैं सर हमें प्रैक्टिस क्वेश्चन चाहिए, हमने पीवाईक्यू लगा लिया, अब प्रैक्टिस क्वेश्चन और मिल सकते हैं, तो उनके लिए अभ्यास बैच है जो जेई के लिए कर रहे हैं, और अभ्यास प्लस बैच है जो किसके लिए तैयारी कर रहे हैं, एई जेई दोनों के चाहते हैं, तो ये 5000 प्लस क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको अभ्यास में, और 8000 प्लस क्वेश्चन मिल जाएंगे एई जेई वाले में अभ्यास प्लस में। टीसीएस, ईएससी, गेट के वो छोटे छोटे सवाल जो इस लेवल में आ सकते हैं वो हमने लिए और आपकी प्रिपरेशन को आसान बनाया, बहुत यूजफुल है। अब ऐसे स्टूडेंट जो कहते हैं सर हमें कंटेंट रिटेन करने में दिक्कत आ रही है, रिवाइज करा सकते हो क्या कम समय में, तो उनके लिए हमने फास्ट ट्रैक बैच लॉन्च किया। फास्ट ट्रैक बैच में क्या होगा, आपके लिए सब कुछ मिल जाएगा कम समय, तीन महीने का समय, सब कुछ आप कर ले जाओ, टेक्निकल नॉन टेक्निकल सब कुछ रिवाइज। कम समय कैसे, हमने नोट मेकिंग टाइम को कम कर दिया क्योंकि प्रिंटेड फॉर्म में आपको नोट्स दे दिए, हमने कॉन्सेप्ट रिड्यूस नहीं किया, तो फास्ट ट्रैक बैच बहुत ही हेल्पफुल होगा। अब देखो जो चाहते हैं कि सर एक सब्जेक्ट मेरा वीक है, जैसे सोम वीक है, तो मैं क्या सोम बस पढ़ सकता हूं क्या? हाँ, एक सब्जेक्ट भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो, क्लियर है, डिटेल कोर्स आपको मिल जाएगा उस सब्जेक्ट का। ये सब चीजें कहां मिलेंगी सर? AEC Plus एप्लीकेशन पर मिलेगी। ये AEC Plus कहां मिलेगा? गूगल प्ले स्टोर पर डालो AEC Plus एप्लीकेशन, वहां पे आपको जाइए, उसमें कॉन्टेक्ट नंबर भी रहेगा, वहां से आप फुली सेटिस्फाई कर लो। हम ये नहीं कहते हमसे पढ़ो, कहीं से भी पढ़ो, लेकिन अभी अभी क्या है, समय इंपॉर्टेंट है ना कि पैसा। एक जगह एनरोल होकर पढ़ाई करो, यूट्यूब पर भटकते रह जाओगे। क्लियर बात? ओके। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको लाइक करना है, कमेंट्स में डाउट पूछिए और आप बताइए और कैसे सेशंस आप चाहते हैं। क्लियर? इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, ए चैनल को सब्सक्राइब करो, notification की घंटी बजाओ। क्यों क्यों आपको जगाने का काम भी हम हमारी टीम कर देगी। क्या टंग टंग करके notification आएगा, आप दौड़ के आ जाओगे पढ़ाई करने के लिए, इससे आपका बैकलॉग नहीं होगा। ये सब तो चलो फालतू बातें, आपको रिवीजन करके आना है। नेक्स्ट सेशन में आओगे तो रिवीजन ही करके आना, अदरवाइज मत आना, क्योंकि नहीं समझ में आता। चीजें रिवाइज होती हैं तो क्वेश्चन लगाने में और मजा आता है। क्लियर? और अच्छे क्वेश्चन लेके हम आएंगे कल या नेक्स्ट सेशन में जब हम मिलेंगे। This is Abhishek Srivastava signing off with this session. Take care, goodbye.